And this question is from September 2022. ठीक है, क्वेश्चन में P N is a polynomial space with degree at most n, तो P N basically R N X space दिया हुआ है एंड एक इनर प्रोडक्ट डिफाइन की गई है सच दैट एक बीटा सेट है which is one x one by two factorial x square and so on one by n factorial x to the power n. ये जो सेट है this beta is an orthonormal basis with respect to this inner product. ठीक है, तो यहाँ इस क्वेश्चन को करने से पहले एक बेसिक सी इंफॉर्मेशन लिख लेते हैं। अगर आपके पास एक इनर प्रोडक्ट 1 है और एक इनर प्रोडक्ट 2 है, such that beta is an orthonormal, ये ध्यान रखना ऑर्थोनॉर्मल के लिए ट्रू है, ऑर्थोगोनल के लिए ट्रू नहीं है। Orthonormal basis of basis with respect to this inner product 1 and inner product 2 implies these both inner product are always the same function. तो अगर एक बीटा मिल जाए जो ऑर्थोनॉर्मल बेसिस बन जाए दो डिफरेंट इनर प्रोडक्ट के रिस्पेक्ट में, तो दे आर आइडेंटिकली। तो बेसिकली हम ये नहीं कह सकते कि दो डिफरेंट इनर प्रोडक्ट में एक बीटा जो होगा वो ऑर्थोनॉर्मल हो जाएगा। ठीक है, ये डायरेक्टली आप बाय डेफिनेशन प्रूव कर सकते हैं। अब उसने क्वेश्चन यही पूछा हुआ है कि ये जो बीटा है किस इनर प्रोडक्ट के रिस्पेक्ट में ऑर्थोगोनल मिलेगा, क्या वो यूनिक होगा या ए-, एक से ज़्यादा हो सकते हैं। तो इस स्टेटमेंट से जब भी वो मिलेगा वो यूनिक होगा। ठीक है, अब हमें सिर्फ ये डिसाइड करना है जो गिवन फंक्शन है, जैसे पहला फंक्शन उसने f को नोटेशन दिया हुआ है f ऑफ x, अगर उसका नोटेशन लिखूंगा summation alpha i x to the power i, तो वो basically alpha naught alpha one x plus alpha n x n, ये दिया हुआ है एफ एक्स। और जी ऑफ एक्स को जो नोटेशन दिया हुआ उसने summation beta I x to the power i, तो ये आपके पास क्या होगा beta naught plus beta one x plus beta n x n, ये आएगा। जो इनर प्रोडक्ट ऑफ पहले केस में एफ और जी का इनर प्रोडक्ट डिफाइन किया गया है वो क्या है, summation I such that I factorial into alpha I beta I. ठीक है, तो अगर मैं इस फंक्शन बाय डेफिनेशन चेक कर सकते हो, this is always an inner product. और दूसरा फंक्शन उसने ये दिया हुआ है inner product of F and G जो डिफाइन किया गया दैट इज सी ऑप्शन लिख रहा हूं, summation I factorial whole square alpha I beta I. तो ये दोनों फंक्शन जो है वो इनर प्रोडक्ट है, सिंपली डॉट प्रोडक्ट का काम कर रहे हैं। उनके साथ ये फैक्टर उसने एक्स्ट्रा मल्टीप्लाई कर दिया है।
अब हमें चेक करना है कि ये जो बीटा है क्या इसके रिस्पेक्ट में ऑर्थोगोनल है, नॉर्मल है या इसके रिस्पेक्ट में है। जो भी मिलेगा यूनिक मिलेगा। अब जैसे पहला ऑप्शन कह रहा है कि ये जो बीटा है, पहले ऑप्शन का मीनिंग क्या है कि this is an inner product but there is another such inner product जिसके रिस्पेक्ट में ये ऑर्थोनॉर्मल बनेगा। ये नहीं हो सकता। एक जो बीटा है वो एक ही इनर प्रोडक्ट के रिस्पेक्ट में ऑर्थोनॉर्मल बन सकता है। अगर एक और फंक्शन मिल जाए जो इनर प्रोडक्ट हो उसके रिस्पेक्ट में भी ऑर्थोनॉर्मल मिलेगा तो ये दोनों इनर प्रोडक्ट आइडेंटिकल हो जाएंगे। तो पहला ऑप्शन डेफिनेटली एक्स्ट्रा एग्जिस्टेंस की गारंटी नहीं है। सी ऑप्शन में कह रहा है कि this is an inner product with respect to this is an orthonormal basis but there exist another one, वो भी कभी पॉसिबल नहीं है इस स्टेटमेंट के बेस पे जो अभी हमने लिखी थी। तो अब आपको सिर्फ ये चेक करना है कि इसके रिस्पेक्ट में ये ऑर्थोनॉर्मल बन रहा है या इसके रिस्पेक्ट में। जब मैं इसके रिस्पेक्ट में बात करूंगा तो inner product of x to the power i x to the power j जो आएगा वो क्या आ जाएगा, समीशन आई फैक्टोरियल। यहाँ x to the power i by क्या है, आई फैक्टोरियल, और यहाँ क्या है, जे फैक्टोरियल। तो ये इंटू हो जाएगा one upon i factorial into one upon j factorial. ठीक है, जब आई इक्वल टू जे है तो ये आ जाएगा आपके पास, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये वन अपॉन, सॉरी ये सिर्फ आई जी एच टर्म बचेगा, तो ये आ जाएगा आपके पास वन अपॉन आई फैक्टोरियल। लेकिन आना क्या चाहिए, वन, क्योंकि यूनिट वेक्टर बनाना है। तो इसके रिस्पेक्ट में ये जो है ऑर्थोनॉर्मल तो बनेगा, ऑर्थोगोनल तो बनेगा, लेकिन ऑर्थोनॉर्मल नहीं बनेगा, क्योंकि I not equal to J पे ये क्वांटिटी डेफिनेटली जीरो हो जाएगी। ठीक है, तो ये क्वांटिटी डेफिनेटली वो जीरो हो जाएगी। रीजन क्या है, जैसे inner product of one and x लिखूंगा, वन और एक्स लिखूंगा, तो उसकी डेफिनेशन क्या है, यहाँ अल्फा नॉट की वैल्यू वन है, अल्फा वन की वैल्यू जीरो। ठीक है, तो ये क्वांटिटी जीरो आएगी क्योंकि ये जो प्रोडक्ट हो जाएगा वो जीरो हो जाएगा। इसी टाइप से inner product of x with x लिखूंगा तो यहाँ अल्फा वन की वैल्यू वन है, बीटा वन की वैल्यू वन है, तो ये वन पे मैप हो जाएगा, तो ये यूनिट वेक्टर है। लेकिन जो नेक्स्ट वेक्टर है one by two factorial x square का inner product with one by two factorial x square लिखूंगा तो वो क्या आ जाएगा वन बाई टू फैक्टोरियल, क्योंकि one by two, two factorial एक टर्म कैंसिल आउट हो जाएगी। लेकिन जब मैं यहाँ देखूंगा तो यहाँ inner product of x i by i and x j by j लिखूंगा, ठीक है, तो यहाँ अल्फा आई की value one by i factorial है, अल्फा जे की value one by j factorial है। अगर I not equal to J हुआ तो ये जीरो हो जाएगा, तो this quantity should be zero whenever I not equal to J.
और अगर I इक्वल टू जे है तो अल्फा आई की value one upon i factorial, alpha j भी वन अपॉन आई फैक्टोरियल और one upon i factorial whole square से मल्टीप्लाई हो रहा है, तो ये क्वांटिटी वन। तो इस फंक्शन के रिस्पेक्ट में ये जो सेट है ये ऑर्थोनॉर्मल बेसिस बना रहा है और दूसरा कोई इनर प्रोडक्ट ऐसा नहीं मिलेगा, अगर जो भी मिलेगा वो इसी के आइडेंटिकल होगा। तो आपका जो आंसर है that should be D option true, remaining all are false option. Clear है?